पूरी जान करेंगे आपको आगे इस अब्डेट में बात कते हैं आज के पहले अपडेट की तो उतर भारत में सुषक रहेगा मोसम पहड़ी इलागों में और तक सिर भारत में होगी बारिस उतर पदेश समय उतर भारत के कहई राजों में ठंड का सर कमजूर पड़ा है दो पर बाद से कुली धूप निकलने से आपर तापमान में किराबरताच की गई हाला कि इस साम के बाद तापमान में किराबरत के कारण लोगों को ठंड मैसूस हो रही है वैसे पिशन ठरंड का दोर भी बीच चुका है और इस कारणे आपर काफी रात मिली है वैसे अब मौसम विभाग के उसे अगले पांस दिनों के दुरान देश के अधिकान से इसों में रेने वाल लोगों के लिए खुशकबरी आपर दिये दैसल मौसम विभाग के अनुसार इस तोरां देश के अधिकान से इसों में मौसम सुस्क बना रहने की उमिच जता ही है वैसे देश के पाईड़ी आपकों के साथ साथ अधिक सिर्भाग के करे लाकों में लोगों के लिए बारिस जो है मुसिबत बनेगी वही पूर्वता राज्चों में भी बारिस के आसंक इसके लबा देश के कुछ अन्य भागों पर भी आपर बारिस होने की सम्वावना है मौसम पाग के मताबिक असम अड़ांचल परदेश और रक्सिनी तमयलाडू और के लिए रक्सिनी सों में हलकी से मध्यम बारिस हो सकती है मौसम में भाग का कहना है कि देश के पाड़ी गन्टों के दुरां देश के पाड़ी लाखों के लाबा रक्सिनी भायत कुछी लाखों में लोगों को बारिस का साबना करना पड़ा है वैसे यह वा आपर तापमान में ज्यादा बदाव नहीं हुआ है वही उत्तरपक्सिम भारत के दिकांस राजियों में तापमान नूंतम साथ से दस डिगरी के बीज़ बना हुआ है वहीं मौसुम विबाक्यों से जानकर याप दी गई है कि राजदानी दिली में इंदिनों आपर नूंतम जानकर नूंतमान में लोगों ने के बाद लोगों को ठंड का एसास हो सकता है दिली के मौसम को लेकर ये अफडेट दिया गया है वही रास्तार में विबिन दिन राकों में आपर नूंतम नदों है अपर नूँतुर में गिराबट क्या संका जताए गई है इस कारण ठंड में ब्रुत्री जो है वो तर्ज की जा सकती है वह अगले 24 गंटों के दुरान पस्ति में हिमारेश की मसम के कुछ इलाकों में और अरुणाचर प्रदेश के उपरे रिलाकों में हलकी मद्यां बारिश हो सकती है स्काइम मौमरी से बढ़ते हैं आप देखने को बढ़ रही है बाद अब करते हैं राजिवर मौसम बागे समाचारों की सबसे पहले बात कर लेक्ते हैं डीटेर वाइज मौसम की बात अगर यहां पर खुल करें तो यहां पर रास्तान की मौसम को लेकर अभी अपडेट जो है निकल कर दों बात बारा जारा रहा रहा है राजिस्तान की अपडेट को मौसम को देखें तो यहां पर रास्तार में पर पलान मौसम सुच्च काभा यह चा NEW मौसम रहने के आसार है वही राजतार में आप पर मौसम साफ होने लगा है वैसे दिन में आप तोड़ा दिन जो है गर्म लगे लगबग तीन दिनों से पारात तीशने के आसपास बहुत जुगा है दस्तारी तक पर दिन से मौसम सुच करेगा दिन ताफमार और पड़ेगा से राजी के लोगों को सर्दी का असास जो है होगा वह मौसम बाकी मताबर कोटा पूंदी और बेरमार मेरी गंगानगर अन्मानगर जेपूर में रात का पार दस्तिक पूरा भी पहुँच गया है इ अगर रास्तार के राज़र जेपूर के बात करें तो यहां पर ताफमान की चार्डरीटर केसपास रेकोट किया गया है ताफमान जो है भी फिलाल सब्सक्राइब है कि अगले दो तीन तक पारा और विया पर चड़ेगा हाला कि रात और दिन की तापमान में विशे संतर चारी रहेगा वह एंपी में अपर सदी से रहत मिलें के असा देख रहे हैं विया मुस्लूम भाक कि मारे तो आने बाले एक दो दिनों में आपर नो तारी तक आप मन तीन डिगरी तक बढ़ सकता है हला कि काई अपर शीट लहर और बाले खासर जारी तर बाला घाट सामिल है नितर चलों में तापमान तस्टिक्री के असपास बना हुआ है वह दिन में साधी से रात बिलेगी फिलाल रात में सर्दी का सर जारी रहेगा इस परकार का अपडेट मुस्लूम भाक के और से चारी किया गया है वह सबसे कम तापमान की बात पिसे 24 गंटों में एमपी के अंदर की बात करें तो यहां पर पांस तसमनों एक डिगर शेश तापमान जो है उमरिया में रिकोर्ट किया गया है वाई बालागाट में वीते राज जो है सीत लहर के हाला तेकरी को बिले है मुस्लूम भाकर सार एमपी के के से लो में नियुट थापमान दस से कम रहा राज़धारी पुपाल में 964 डिकीट ताइच की हालाकि नुबर गोळार जबल्पूर के लोगों को ठंड से थोड़ी राहत मिली है अब बिहार के मौस्लिक के तरब आगे बढ़ते हैं बिहार के मौस्लिक को लेकर भी और बात कर लेते हैं कि आके बिहार में मौस्लिक कैसा रहेगा बिहार के लोगों को किस परकार सर्दिक का सामना करना पड़ेगा तो बतारे आपको कि बिहार के सुना सिलों में पारा जो है लूड़ो गया है और अभी सर्दी फिर आपर बढ़ने के आसार जिताए गए हैं दसर ब्यार के अंदर जो पच्छुआ हुआ हुआ उसे बढ़ने से आपर पस्वा हुआ बहने के कारण पटना समय पूरी रजी के अंदर तापमान में जो उत्राव चलाव का दोर हमें जारी है मौसम पूर्मान के रोसार अपनी राजी में अंसी कोहरे का परभाव बना रहेगा हलाकि आने वाले 48 गंटों के दुरान पर देश के पूर्वियं पंसी चपारान जो इलाका है इसके लाव सीम्नी शारण और गुपाल का इंसी तामरी मदुभनी और मुजब पर पूर द झाल झाल